प्रणाम मित्रों, माधव विद्या संकुल द्वारा प्रस्तुत ऑनलाइन ટીચિંગમાં આપ સૌનું સ્વાગત છે. મિત્રો, આજે આપણે ધોરણ નવમાં વિષય હિન્દી પાઠ બે ન્યાયમંત્રી જેના શબ્દાર્થ, મુહાવરે અને પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના ઉત્તરોની ચર્ચા આજના આ ત્રીજા વિડીયોના માધ્યમથી શીખીશું. સૌથી પહેલાં આપણે પાઠના શબ્દાર્થ જોઈએ. पहला शब्द है सौभाग्य, जिसका अर्थ होता है सदनसीब, सुगम यानी सरल, अवसर यानी मौका, राजमुद्रा यानी राष्ट्र की निशानी, सुप्रबंध यानी सुव्यवस्था, उद्दंड यानी अविवेकी, निस्तब्धता यानी शांति। आइए अब मुहावरे के अर्थ समझते हैं। पहला, सहम जाना यानी आश्चर्यचकित हो जाना, कलेजा धड़कना यानी चिंतित होना, धूम मच जाना यानी प्रसिद्ध हो जाना, रात दिन एक करना यानी कड़ी मेहनत करना, होठ काटना यानी आश्चर्य में पड़ना, सिर झुकाना यानी लज्जित होना, गदगद हो जाना यानी भाव विभोर हो जाना, आंखें खोल देना यानी सही परिस्थिति समझाना। आइए अब हम पाठ का स्वाध्याय देखते हैं। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए, जिसमें पहला प्रश्न है, शिशुपाल ने अपने घर का दरवाजा क्यों खोल दिया? पहले प्रश्न का उत्तर है, एक अतिथि को शाम के अंधेरे में आश्रय के लिए आया देखकर शिशुपाल ने अपने घर का दरवाज़ा खोल दिया। प्रश्न नंबर दो देखिए, शिशुपाल किस अवसर की तलाश में था? जिसका उत्तर है, शिशुपाल सच्चा न्याय कैसा होता है यह दिखाने के अवसर की तलाश में था। प्रश्न नंबर तीन देखिए, न्याय के विषय में शिशुपाल के क्या विचार थे? जिसका उत्तर है, शिशुपाल मानता था कि न्याय ऐसा हो कि कोई अन्याय और अपराध करने का साहस तक भी न कर सके। प्रश्न नंबर चार, परदेसी कौन था? उसने दूसरे दिन क्या किया? जिसका उत्तर है, परदेसी स्वयं सम्राट अशोक था। दूसरे दिन सुबह उठकर उसने शिशुपाल को धन्यवाद देकर उनसे विदा ली। प्रश्न नंबर पाँच, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को राजमुद्रा क्यों दी? जिसका उत्तर है, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को अपने राज्य का न्यायमंत्री बनाया था, जिसके रूप में उन्होंने अपनी राजमुद्रा दी। प्रश्न नंबर छः, राज्य में न्याय के विषय में परिस्थितियाँ कैसे बदल गई? जिसका उत्तर है, शिशुपाल के न्याय मंत्री बनते ही राज्य में पूरी तरह शांति रहने लगी। किसी को भी किसी प्रकार का भय नहीं था। प्रश्न नंबर सात, पहरेदार की हत्या होने पर शिशुपाल की स्थिति कैसी हो गई? जिसका उत्तर है, पहरेदार की हत्या होने पर शिशुपाल की नींद उड़ गई और अपराधी का पता लगाने में उन्होंने दिन रात एक कर दिए। प्रश्न नंबर आठ, अपराधी का पता चलने पर शिशुपाल ने क्या किया? जिसका उत्तर है, अपराधी का पता चलने पर शिशुपाल ने सम्राट अशोक को गिरफ्तार करने के आदेश दिए। अब प्रश्न नंबर दो देखिए, विस्तार से उत्तर दीजिए, जिनमें पहला प्रश्न है, सम्राट अशोक ने न्याय मंत्री की खोज कैसे की? जिसका उत्तर है, सम्राट अशोक ने अपने राज्य को अपराध मुक्त करने के लिए एक सुयोग्य न्याय मंत्री की तलाश थी। न्याय मंत्री की खोज के लिए उन्होंने एक परदेसी नवयुवक का वेश धारण किया। घूमते घूमते वे ब्राह्मण शिशुपाल के घर पहुँचे। शिशुपाल न्याय प्रेमी व्यक्ति था।
न्याय किसे कहते हैं, यह दिखाने के लिए उसे अवसर की तलाश थी। सम्राट अशोक ने उसे अवसर दिया। हत्या का आरोप होने पर शिशुपाल ने निष्पक्ष व्यवहार किया। उसने सम्राट को मृत्युदंड देने की घोषणा की। उसके इस साहस और निष्पक्ष व्यवहार से सम्राट प्रसन्न भी हुए। इस प्रकार सम्राट अशोक ने सही न्याय मंत्री की खोज की। प्रश्न नंबर दो देखिए। सम्राट अशोक ने न्याय मंत्री का पद देते हुए शिशुपाल को क्या दिया? तो प्रश्न नंबर दो का उत्तर है, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को अपने दरबार में बुलाया। उन्होंने शिशुपाल को कहा कि ब्राह्मण देवता, मैं आपको न्याय का अवसर देना चाहता हूँ, आप तैयार है? यह जानकर सम्राट ने उन्हें अपने राज्य का न्याय मंत्री बनाया और उन्हें अपनी राजमुद्रा दे। प्रश्न नंबर तीन देखिए। सम्राट अशोक क्यों गदगद हो गए? जिसका उत्तर है, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को न्याय का असली रूप दिखाने का अवसर दिया था।
उन्होंने देखा कि शिशुपाल न्याय की कसौटी पर खरा उतरा था। सम्राट के प्रति उसने जरा भी नरम रुख नहीं अपनाया। उसने अपराधी सम्राट को मृत्युदंड देने की घोषणा की थी। अपने साहसपूर्ण और निष्पक्ष व्यवहार से उसने सम्राट का दिल जीत लिया। इस प्रकार न्याय मंत्री के रूप में शिशुपाल को सफल होते देखकर सम्राट अशोक गदगद हो गए। प्रश्न नंबर चार देखिए। न्याय मंत्री ने अपराधी सम्राट के जीवन की रक्षा किस प्रकार की? प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर है, सम्राट अशोक ने एक राज कर्मचारी की हत्या की थी। इस अपराध के लिए न्याय मंत्री ने उन्हें मृत्युदंड देने की बात की थी, परंतु अपराधी और कोई नहीं, स्वयं सम्राट थे। शास्त्रों में राजा को ईश्वर का रूप माना गया है, इसीलिए उसे केवल ईश्वर ही दंड दे सकता है। न्याय मंत्री ने सम्राट की जगह उनकी सोने की मूर्ति को फांसी पर लटका दिया। इस प्रकार न्याय मंत्री ने अपराधी सम्राट के जीवन की रक्षा की। प्रश्न नंबर पाँच, न्याय मंत्री निरुत्तर क्यों हो गए?
प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर है, शिशुपाल न्याय मंत्री की कसौटी पर खरे उतरे थे। सम्राट अशोक ऐसे व्यक्ति को पाकर गदगद हो गए। लोगों ने भी शिशुपाल का न्याय सुनकर उसकी जय जयकार की, परंतु शिशुपाल को लगा कि न्याय मंत्री की यह ज़िम्मेदारी उनसे नहीं संभाली जाएगी। उन्होंने सम्राट से राजमुद्रा वापस लेने की प्रार्थना भी की, परंतु अशोक ने कहा कि उन्होंने अपने न्यायपूर्ण व्यवहार से उनकी आँखें खोल दी है। यह ज़िम्मेदारी उनके सिवाय और कोई नहीं उठा सकेगा। सम्राट के इस आग्रह को देखकर न्याय मंत्री निरुत्तर हो गए। अब प्रश्न नंबर तीन देखिए। निम्नलिखित विधान कौन कहता है क्यों? जिनमें पहला विधान है, यह मेरा सौभाग्य है। यह विधान शिशुपाल अपने द्वार पर आए परदेसी युवक से कहता है, क्योंकि वह अतिथि का सत्कार करना अपना कर्तव्य समझता था। प्रश्न नंबर दो देखिए। दोष निकालना तो सुगम है, परंतु कुछ कर दिखाना कठिन है। यह वाक्य परदेसी युवक शिशुपाल से कहता है, क्योंकि शिशुपाल उससे सम्राट अशोक के राज्य में हो रहे अन्याय की शिकायत कर रहा था। प्रश्न नंबर तीन, ब्राह्मण के लिए कुछ भी कठिन नहीं, मैं न्याय का डंका बजाकर दिखा दूंगा। यह वाक्य शिशुपाल परदेसी नव युवक से कहता है, क्योंकि परदेसी नवयुवक उससे राज्य को अपराध मुक्त करने का वचन लेना चाहता है। प्रश्न नंबर चार, तो तुम अपराध स्वीकार करते हो? यह वाक्य न्याय मंत्री शिशुपाल सम्राट अशोक से कहता है, क्योंकि उसने पहरेदार की हत्या की थी। प्रश्न नंबर पाँच, महाराज यह राजमुद्रा वापस ले ले, मुझसे यह बोझ नहीं उठाया जाएगा। यह वाक्य न्याय मंत्री शिशुपाल सम्राट अशोक से कहता है, क्योंकि उसे लगता है कि वह न्याय मंत्री की जिम्मेदारी नहीं संभाल पाएगा। प्रश्न नंबर चार देखिए, विरोधी शब्द दीजिए जिनमें पहला शब्द है परदेसी। परदेसी शब्द का विरोधी शब्द होगा स्वदेशी। दूसरा शब्द है आदर। आदर शब्द का विरोधी शब्द होगा अनादर।
तीसरा शब्द है अपराधी, जिसका विरोधी शब्द होगा निरअपराधी। चौथा शब्द है सुप्रबंध, जिसका विरोधी शब्द होगा कुप्रबंध। पांचवा शब्द है गिरफ्तार, जिसका विरोधी शब्द होगा रिहा। छठवां शब्द है स्वीकार, जिसका विरुद्धार्थी होगा अस्वीकार। अब अंत में प्रश्न नंबर पाँच देखिए। समानार्थी शब्द दीजिए, जिसमें पहला शब्द है अतिथि, जिसका समानार्थी अर्थ होगा मेहमान। दूसरा शब्द है सुगम। सुगम का समानार्थी शब्द है सरल। तीसरा शब्द है कठिन। कठिन का समानार्थी शब्द है मुश्किल। चौथा शब्द है हैरान। हैरान शब्द का समानार्थी शब्द है परेशान। पांचवा शब्द है निस्तब्धता, जिसका समानार्थी शब्द है शांति। छठवां शब्द है निरुत्तर, जिसका समानार्थी शब्द है खामोश। मित्रों, पाठ दो का स्वाध्याय हम प्रश्न नंबर पाँच तक देखेंगे। आपको स्वाध्याय में प्रश्न एक से पाँच तक ही लिखना है। हमारा पाठ दो न्याय मंत्री यह पूर्ण होता है। आज के होमवर्क में आपको पाठ का स्वाध्याय प्रश्न नंबर एक, दो, तीन, चार और पाँच तक आपको लिखना है। प्रणाम, अस्तु।